हेलो एवरीवन, हम लोग unit 2 of environmental studies ecosystem पढ़ रहे थे। तो जल्दी से देख लेते हैं कि अभी तक में हम लोगों ने क्या-क्या कंप्लीट कर लिए हैं। तो सबसे पहले क्या आता है, इंट्रोडक्शन। हम लोगों ने इंट्रोडक्शन अच्छे से पढ़ा, उसके बाद ECOSYSTEM को अच्छे से कवर किए, फिर कंपोनेंट्स ऑफ ECOSYSTEM पढ़े, फिर ट्रॉफिक लेवल कवर कर लिए। आज हम पढ़ेंगे ट्रॉफिक लेवल के अंदर आता है एक टॉपिक food chain और ECOSYSTEM FUNCTIONING। आज हम ये दोनों अच्छे से कवर करेंगे और अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। तो जल्दी से देखते हैं कि food chain क्या है। The transfer of food energy from one trophic level to another trophic level in an ecosystem by the repeated process of eating and being eaten is known as food chain. यानी कि food chain क्या है? ये क्या है? ट्रांसफर है फूड एनर्जी का एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में। इसी को हम food chain कहते हैं। कैसे? एग्जाम्पल से देखते हैं। सबसे पहले क्या होता है? ग्रास, है ना, इसे कौन खाता है? सपोज ग्रास हॉपर। अब ग्रास हॉपर पे भी कोई फीड करता है, सपोज फ्रॉग, है ना, इसे कौन खाता है? फ्रॉग। इस तरीके से फ्रॉग को भी स्नैक खाते हैं। तो इस तरीके से जो क्या हो रहा है, एक ट्रांसफर हो रहा है फूड एनर्जी का। ग्रास से कुछ एनर्जी ग्रास हॉपर के पास गया और ग्रास हॉपर से कुछ एनर्जी फ्रॉग के पास गया। तो ये क्या हुआ? ट्रांसफर हुआ फूड एनर्जी का। तो इसी को हम क्या कहते हैं? food chain, है ना। और ये जो एरो है food chain में, ये क्या शो कर रहा है कि direction of movement of nutrients and energy, वो क्या होता है? प्रोड्यूसर से कंज्यूमर की तरफ जाता है, है ना। मतलब कल हम लोगों ने ट्रॉफिक लेवल में अच्छे से पढ़े थे कि हमेशा एनर्जी का फ्लो जो होता है वो लोएस्ट ट्रॉफिक लेवल यानी कि टी वन, ये प्रोड्यूसर क्या होता है टी वन, ये लोएस्ट से हमेशा हाईएस्ट की तरफ जाता है, ठीक है। तो उसी को क्या कहते हैं? ट्रॉफिक लेवल। और इसी ट्रॉफिक लेवल के अंदर क्या आता है? food chain, ठीक है। उसके बाद जल्दी से देख लेते हैं कि food chain कितने टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले, सबसे पहला जो food chain है वो क्या है? grazing food chain, ठीक। grazing food chain का एग्जाम्पल है ग्रास, इस पे ग्रास हॉपर फीड करते हैं, फ्रॉग ग्रास हॉपर पे फीड करते हैं, स्नैक फ्रॉग पे फीड करते हैं और ईगल स्नैक पे फीड करते हैं, है ना। तो ये क्या है? बेसिकली यहाँ एरो है बट अच्छे से लिया नहीं, कोई नहीं, यहाँ पे एरो है, ठीक है। आई होप इतना आप समझ रहे होंगे। तो ये चेन हमेशा किससे स्टार्ट होगा? ग्रीन प्लांट्स से, ठीक है। यही है grazing food chain. ये एग्जाम्पल है, आप कुछ और भी एग्जाम्पल सोच सकते हो। उसके बाद आता है detritus food chain.
इसको देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। सबसे पहले इसमें जो टर्म दिया गया है डेट्रिटस, इसका मतलब क्या है? ये क्या होता है, जो डेड ऑर्गेनिक मैटर होता है किसी भी एनिमल वेस्ट का या प्लांट बॉडीज का, उसी को डेट्रिटस कहते हैं। और इस डेट्रिटस पे जो फीड करता है उसे डेट्रीवोर्स कहते हैं। D E T R I V O R E S, उसे क्या कहते हैं? डेट्रीवोर्स। ठीक है, इतना क्लियर होगा। तो ये grazing food chain और detritus food chain में बेसिक डिफरेंस क्या है? ये food chain हमेशा किससे स्टार्ट हो रहा था? प्रोड्यूसर से। लेकिन ये जो food chain है ये हमेशा किससे स्टार्ट होगा? डेड डिके ऑर्गेनिज्म, यानी कि यहाँ पे green plants first initial part में नहीं आएंगे, ये हमेशा डेड डिके ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होगा। तो डेट्रिटस मतलब क्या हो गया? जो सड़ा गला चीज होता है वो, और इस पे जो फीड करते हैं उसे डेट्रीवोर्स कहते हैं। यानी कि ये डेड डिके ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट हुआ और इस पे फीड कौन कर रहे हैं? अर्थवर्म। तो अर्थवर्म यहाँ पे क्या है? डेट्रीवोर्स, है ना। फिर अर्थवर्म पे कौन फीड करता है? मोल। तो ये जो food chain बना ये क्या हुआ? डेड डिके ऑर्गेनिज्म, उस पर फीड किया कौन? अर्थवर्म। अर्थवर्म पे कौन फीड किया? मोल, है ना। तो ये सारे चीज क्या हो गए? Detritus food chain. उसके बाद नेक्स्ट आता है parasitic food chain. अब देखते हैं parasitic food chain क्या चीज़ है। उससे पहले देखते हैं कि पैरासिटिक का मतलब क्या है। पैरासिटिक वर्ड जो है वो किससे ओरिजिनेट हुआ है? पैरासाइट से, है ना। पैरासाइट का मतलब क्या होता है? जो दूसरे के बॉडी में प्रेजेंट रहता है और उस पर फीड करता है, उसे क्या कहते हैं? पैरासाइट। जैसे कि यहाँ पे क्या है? जेब्रा। जेब्रा के ऊपर कौन प्रेजेंट रहता है? नेमाटोड, ये छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म जो रहते हैं। और उस नेमाटोड में कौन प्रेजेंट रहता है? बैक्टीरिया, है ना। तो ये जो चेन फॉर्म हुआ इसी को parasitic food chain कहते हैं। ठीक है, तो ये जो हमेशा एंड होगा वो किससे एंड होगा? एक पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म से, जो प्रेडेटर की तरह है, वो अपने होस्ट को किल नहीं करता। ठीक है, ये पैरासाइट चीज़ ही ये है कि ये दूसरे के बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं बट उसे हार्म नहीं करते। ठीक, उसके बाद जल्दी से देख लेते हैं कि ECOSYSTEM FUNCTIONING क्या चीज़ है। सबसे पहले क्या लिखा है? The process of cycling of matter and the use of energy in an ecosystem define the fundamental functions of an ecosystem. तो इसमें क्या है कि जो food chain, food chain अभी हम लोगों ने पढ़ा कि उसमें क्या हो रहा था, एक साइकिल फॉर्म हो रहा था और वो साइकिल और यूज ऑफ एनर्जी, यानी उसमें जो एनर्जी यूज हो रहा है तो उससे क्या हो रहा है, एक फंडामेंटल फंक्शन परफॉर्म हो रहा है। ठीक है, तो उसी FUNCTIONING को क्या कहते हैं? ECOSYSTEM FUNCTIONING. ठीक है, मतलब क्या हुआ, ये प्रोसेस है साइकिलिंग ऑफ मैटर का, और वो क्या कर रहा है, एनर्जी को यूज कर रहा है, किसमें, ECOSYSTEM में, जो क्या डिफाइन करता है, उसका फंडामेंटल फंक्शन, है ना। ये क्या है, FUNCTIONING ही तो है। तो वो फंक्शन कहाँ है परफॉर्म हो रहा है, ECOSYSTEM में, उसी को ECOSYSTEM FUNCTIONING कहते हैं। ठीक, इसके बाद क्या है कि ecosystem are open system needing a net inflow of energy from the sun to continue over time. मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि ECOSYSTEM जो है वो क्या है, ओपन सिस्टम है। इसे क्या चाहिए, सन का एनर्जी, है ना, किस चीज़ के लिए, परफॉर्म करने के लिए, है ना। उसके बाद क्या कह रहा है कि without the sun the biosphere of our earth would shortly run out of energy and collapse, है ना। सन क्या था, हम लोगों ने हर, हर चैप्टर के स्टार्टिंग में लिखा हुआ है कि सन क्या है, सोर्स ऑफ एनर्जी। और ये ही क्या कर रहे हैं, ये एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं किसको, प्लांट को। ये क्या कर रहे हैं, हम लोगों को फूड प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सन क्या हो गया, बेसिक थिंग हो गया ना। अगर सन ही नहीं रहा तो क्या ECOSYSTEM। तो वही बताया जा रहा कि अगर सन नहीं रहा तो बायोस्फीयर क्या हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा, ठीक। उसके बाद क्या बताया जा रहा है कि this is because producers which as you are aware are autotrophs use the solar energy of the sun along with nutrients and convert them into food materials which are stored within their bodies. अभी जो हम लोगों ने देखा वही चीज़ यहाँ पे बताया गया, क्या कि प्रोड्यूसर जो है वो क्या है, ऑटोट्रॉप्स, यानी कि वो खुद से खाना बनाता है। ये क्या कर रहे हैं, सोलार एनर्जी को यूज़ कर रहे हैं, और ये सोलार एनर्जी को यूज़ करके वो क्या कर रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स और कन्वर्ट कर रहे हैं उसको किसमें, फूड में, है ना। और वो स्टोर करते हैं कहाँ, अपने बॉडी में, वही बताया जा रहा है। उसके बाद क्या लिखा गया है कि ऑल द फूड मटेरियल्स और न्यूट्रिएंट्स दैट वी और other animal consume are obtained directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम सच प्रोड्यूसर्स, है ना। प्रोड्यूसर इसे क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है। यही तो है हमारे फूड का सोर्स। अगर ये ना रहा तो ना हम रहेंगे और जो मुझ पर डिपेंड है वो भी नहीं रहेंगे। सपोज दैट कि ग्रास है, इस पर कौन फिट कर रहा है, ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर पे कौन फिट कर रहा है, फ्रॉग। अगर सपोज दैट ये रहा ही नहीं तो क्या ग्रास हॉपर रहेगा? नहीं। और ग्रास हॉपर नहीं रहा तो क्या फ्रॉग रहेगा? नहीं। तो वही बताया जा रहा है कि ऑल द फूड मटेरियल्स और न्यूट्रिएंट्स दैट वी और other animal consume are obtained directly और इनडायरेक्टली फ्रॉम सच प्रोड्यूसर्स, है ना। तो यहाँ पर जो फ्रॉग, फ्रॉग है वो क्या, उसे क्या फ़र्क पड़ता है प्लांट रहे या ना रहे, लेकिन फ़र्क पड़ता है। क्यों? क्योंकि अगर पेड़ है तभी तो ग्रास हॉपर है, है ना, और ये ग्रास हॉपर है तभी तो फ्रॉग है। और इसके बाद कौन आता है, स्नैक। स्नैक यानी कि अगर ग्रास है तो ग्रास हॉपर है, ग्रास हॉपर है तो कौन है, फ्रॉग, और फ्रॉग है तो स्नेक है, है ना। तो ये क्या बताया जा रहा है कि सब लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट पर ही डिपेंड है, राइट। बस यही चीज़ था यहाँ पर, ठीक है। इसके आगे देखते हैं क्या लिखा है कि sun is the ultimate source of all energy which caters to the need of our ecosystem.
जो चीज़ पहले बताया गया वही चीज़ को बहुत ही ज़्यादा बार बार लिखा गया है बुक में, इसलिए मैं यहाँ थोड़ा शॉर्ट करके लिखी हूँ, बट ठीक है, फिर से रिपीट हो गया। तो वही है कि सन क्या है, अल्टीमेट सोर्स है एनर्जी का, which caters to the need of our ecosystem. ये क्या है, हमारे ECOSYSTEM का नीड है। It has been observed that 30% of the total solar radiation entering our atmosphere is reflected by the earth atmosphere system. The remaining 70% of the radiation is absorbed by the Earth's atmosphere. Of this 90% is absorbed directly by the atmosphere and rest by the earth. ये पैराग्राफ में क्या लिखा हुआ है जल्दी से समझते हैं। सबसे पहले तो ये बताया जा रहा है कि सन क्या है, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो क्या नीड है ECOSYSTEM के लिए, है ना। उसके बाद क्या कहा जा रहा है कि 30% जो टोटल सोलर रेडिएशन है जो हमारे एटमॉस्फेयर में एंटर कर रहे हैं, रिफ्लेक्ट बैक कर जा रहे हैं अर्थ से। कैसे समझते हैं, देखो सबसे पहले बता दूं कि ये क्या है, हीट बजट का टॉपिक है। आप में से जिस किसी ने भी ज्योग्राफी पढ़े होंगे अपने लोअर क्लास में, उसे ये चीज़ बहुत अच्छे से पता होगा। ये क्लाइमेटोलॉजी में पढ़े जाते हैं। सबसे पहले मान लो ये क्या है, ये अर्थ सरफेस है, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जा रहा है आपका, एटमॉस्फेयर आ जा रहा है, और ये क्या है आपका सन, ठीक। ये सारे हो गए। उसके बाद यहाँ बताया जा रहा है कि सन से जो 30% टोटल सोलर रेडिएशन है जो एंटर कर रहे हैं एटमॉस्फेयर से, वो रिफ्लेक्ट कर जाते हैं अर्थ से, है ना। यानी कि यहाँ जो आया वो टकरा के वापस चला गया, और रिमेनिंग जो 70% है वो क्या हो रहा है, वो एब्जॉर्ब कर रहा है कौन, हमारा एटमॉस्फेयर। ये वाले में से क्या हो रहा है, 19% जो है वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर रहा है कौन, एटमॉस्फेयर, और रेस्ट जो है वो एब्जॉर्ब कर रहा है कौन, हमारा अर्थ, ठीक है। यही कहा जा रहा है। मतलब हीट बजट का क्या लॉजिक होता है कि जितने सोलर एनर्जी हमारे अर्थ में आते हैं उतने रिफ्लेक्ट बैक कर जाते हैं। ये क्या करता है, मेंटेन करता है यहाँ के क्लाइमेट को सस्टेन करने के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, the trapping and flow of energy also involves the circulation of nutrients which include basic inorganic elements such as carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen, as well as sodium, calcium and potassium, which occur in small amounts. In addition, compounds such as water, carbonates, phosphates and a few other also form part of living organism. For an ecosystem to function, it is essential that there is a continuous flow of energy and cycling of nutrients. क्या है इसमें समझते हैं। जैसे कि food chain में क्या बताया जा रहा था कि सन सोर्स ऑफ एनर्जी है, एनर्जी फ्लो कर रहा है, तो सिर्फ एनर्जी ही फ्लो नहीं कर रहा है, इसमें से क्या हो रहा है, जब एनर्जी फ्लो कर रहा है तो ये ऑल्सो इन्वॉल्व, ये किसको इन्वॉल्व कर रहा है, सर्कुलेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स। न्यूट्रिएंट्स भी सर्कुलेट हो रहा है, जो किसको इंक्लूड करता है, बेसिक इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स। कौन कौन है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, सोडियम है, कैल्शियम है, पोटेशियम है, जो कि स्मॉल अमाउंट में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे चीज़ भी फ्लो कर रहे हैं एनर्जी के साथ साथ, ठीक है। इन एडिशन कंपाउंड्स, और भी बहुत सारे कंपाउंड है, जैसे कि वाटर है, कार्बोनेट है, फॉस्फेट है, And a few others also form part of living organism. ये सब भी क्या करते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म के पार्ट को फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो फॉर एन ECOSYSTEM, ECOSYSTEM के लिए क्या है, for an ecosystem to function, ecosystem के फंक्शन करने के लिए क्या है, इट इज एसेंशियल, ये भी जरूरी है, है ना, कैल्शियम जरूरी है ना हमारे बॉन्ड बनने के लिए, तो क्या है, ये एसेंशियल है। Continuous flow of energy and cycling of nutrients, है ना। तो continuous flow of energy, energy flow करेगा तो हम लोगों को ताकत मिलेगा, हम लोग पढ़ेंगे तो ठीक है। और उसके बाद क्या हो रहा है, साइकिलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट, और न्यूट्रिएंट साइकिल होगा तभी तो हम लोग को एनर्जी प्रोवाइड होगा, तभी तो हम लोग के बेसिक एलिमेंट्स जो है हम लोग के बॉडी में प्रेजेंट होने चाहिए, वो सारे चीज़ हम लोग के बॉडी में प्रेजेंट रहेंगे। तो ये क्या चीज़ है, ये एसेंशियल है, है ना, बस यही कहा गया है। उसके बाद क्या आता है, न्यूट्रिएंट साइकिल, सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का, तो इसे हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आई होप आपको आज समझ में आया होगा। कहीं भी कोई भी डाउट बचता है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। आई होप फ्रेंड कि आप इस सेशन को बहुत शेयर करेंगे और मुझे सपोर्ट करेंगे। So thank you so much. आप एक बार प्लीज़ पीडीएफ पढ़ लेना, उससे आपको और क्लैरिटी आएगी, ठीक है। Thank you so much, God bless you.